च्छे अगस्त दो हजार चौबिस भारत के स्पोर्ट्स इतिहास में सदा सदा के लिए यूग यूगांतर तक सदियों तक लिखा जाएगा के हिंदुस्तान की एक ऐसी बेटी विनेश फोगाट जिसने साथ घंटे में प्री क्वार्टर, क्वार्टर फाइनल और सेमी फाइनल जीत कर इस देश का तिरंगा पैरिस ओलम्पिक्स में रेसलिंग के मैदान में उपर फैरा दिया यूवी ससा की जो दुनिया की रेसलिंग गोल्ड मेडलिस्ट है जिसने पिछले 42 बाउट्स में पिछले 82 बाउट्स में पिछले 82 बाउट्स में एक बाउट भी नहीं हारा हिंदुस्तान की बेटी विनेश फोगाट को उसके सामने लाकर खड़ा कर दिया गया और विनेश फोगाट ने शणों में खेल के मैदान में खेल की भाउटा से उसको हरा कर भारत के तिरंगे को लहरा दिया विनेश फोगाट कुष्टी के मैट पर तो नहीं हारी पर साजिश के मैट पर हार गई विनेश फोगाट को स्पोर्ट्स की राजनीती की बली चड़ा दिया गया आज देश के 140 करोड से अधिक लोग स्थब्ध हैं कल 6 अगस्त को सब खुशी मना रहे थे साधारन से साधारन व्यक्ति को ये लगता था कि उसकी खुद की बेटी जीत गई है हिंदुस्तान का मान और गौरव गर्व से इतना उंचा हो गया था हाँ सप्ताधारी कुछ लोग विनेश फोगाट को मुबारक बाद की ट्वीट करने से भी बच रहे थे सरकार के खेल मंत्री प्रधान मंत्री बड़े बड़े मंत्री नेतागण बीजेपी के राश्ट्रिय अध्यक्ष वो जरूर कत्रा रहे थे क्योंकि इन सबका एक संदर्ब था भारत की बेटी विनेश फोगाट यह वही महिला पहलवान है जिसने पूरा साल 2023 में प्रधान मंत्री मोदी जी के चहेते रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के ततकालीन अध्यक्ष बीजेपी के ततकालीन सांसद ब्रिज भूशन शरन सिंग के खिलाफ शारीरिक मानसिक यातना के खिलाफ एक बुलंद आवाज उठाई थी देश की खिलाडियों महिला पहलवानों की और से यह वही विनेश फोगाट तो है जिसने इस देश की अन्य महिला पहलवानों और दूसरे पहलवान भाईयों के साथ एक सो चालिस दिन से अधिक रेसलिंग फेडरेशन ओफ इंडिया में से गुंडा गर्दी मानसिक और शारीरिक पड़ताड़ना के खिलाफ जन्तर मंतर पर एक लो जगाई थी करांती की यह वही मिनेश फोगाट तो है जिसको भारतिये जन्ता पार्टी की सरकार ने जिस दिन संसद का उदगाटन हुआ जन्तर मंतर पर दिल्ली पुलिस से और पहलवानों के साथ घसिट वाया था यह वही मिनेश फोगाट तो है जिसके उपर मोदी सरकार ने एफ आयार दर्ज करवाया था और मुकदमा भी चलवाया यह वही मिनेश फोगाट तो है जो पूरे हिंदुस्तान के सत्ता तंतर स्पोर्ट्स के सत्ता तंतर के किलाफ शोरिये और धैरिये के चलते जजबे और साहस के चलते हिंदुस्तान का तिरंगा पहराने के एक जनून के चलते पेरिस ओलम्पिक तक पहुँच गई और एक बार फिर लड़कर साथ गंटे के अंदर प्री क्वाटर, क्वाटर फाइनल और सेमी फाइनल जीत कर दुनिया की तीन सबसे बड़ी पहलवानों को हरा कर भारत का तिरंगा पहरिस ओलम्पिक में फैराया ये वही विनेश फोगाट है जिसको एक कुछ सिच शड़ी अंतर ने आखिर में हरवाया साथियों जहां देश के 140 करोड लोग स्थब्द हैं देश के स्पोर्ट्स परसन स्थब्द हैं वा कुछ सवाल यखा यख हर व्यक्ति के मस्तिश्क में हैं आप मुझे बताईए कि एक ऐसा स्पोर्ट्स परसन विनेश फोगाट जैसा जो तीसरी बार तीसरी बार उलम्पिक में हिस्सा ले रहा हो दो हजार सोला दो हजार बीस और अब की बार दो हजार चौबिस समकाली नितिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि ऐसे स्पोर्ट्स विमिन को या मिन को केवल सो ग्राम वेट अधिक होने के आधार पर डिस्क्वालिफाई कर दिया गया हो आज तक ये कभी नहीं हुआ वो पहली बार नहीं गई हिंदुस्तान की बेटी वो तीसरी बार उलम्पिक में हिंदुस्तान का जंडा लेकर गई थी हर बार जब किसी किसी खिलाडी का वेट अगर जादा भी हो जाए तो उसे एक से दो घंटा दिया जाएगा विनेश फोगाट को ये क्यों नहीं दिया गया तीसरा जितने खिलाडी गए हैं उससे जादा मोदी सरकार के अधिकारी गए हैं रेसलिंग फेडरेशन ओफ इंडिया क्या कर रही थी क्या वो मैडल को गिराने की कोशिश कर रहे थे या मैडल दिलवाने की कोशिश कर रहे थे इंडियन ओलंपिक असोसेशन क्या कर रही थी उस समय भारत की स्पोर्ट्स के जो अधिकारी गए हैं वो क्या कर रहे थे देश के स्पोर्ट्स मंतरी क्या कर रहे थे ये सवाल तो पूछे जाएंगे ना चौथा आर्टिकल ग्यारा है इंटरनाशनल ओलिम्पिक असोसेशन का उसमें तो ये भी लिखा है और कोई भी ट्रूप हो अगर सिरफ वेट की बात है तो वो पहले वेट खुद करेंगे फिर वो उसको स्पोर्ट्स एरीना में लेकर जाएंगे पहले दिन पहले दिन वेट ठीक था हिंदुस्तान की बेटी विनेश फोगाट ने एक नहीं दो नहीं तीन बाउट्स जीते वेट बिलकुल ठीक था अगले दिन सुभे वेट बढ़ कैसे गया ऐसा क्या जादू हुआ के सौ ग्राम बजन बढ़ गया और अगर अगर भारत की स्पोर्ट्स अतॉरिटीज के लोग जो साथ गए हैं सरकारी खर्चे पर स्पोर्ट्स के खिलाडियों से भी ज़्यादा संक्या में अगर वो इस बामले में मुस्तैद होते तो रूल तो बिलकुल साथ कहता है कि अगर कोई खिलाडी चाहे तो अपने आपको इंजर्ड घोशित कर सकता है वो अगले दिन जाए ही ना तो एक्जिस्टिंग मेडल तो मिली जाएगा तो हिंदुस्तान को तो सिल्वर मेडल रेसलिंग में फिर भी मिल जाता अगर विनेश फोगाट को वो लेकर ही ना जाते तो फिर दिक्कत क्या थी क्या दिक्कत विनेश फोगाट के मेडल से तो नहीं थी ये सवाल अपने आप पूछा जाएगा क्योंकि आंदोलन के समय साल 2023 में विनेश फोगाट को बबिता फोगाट को और कई और पहलवान साथियों को ये कहा गया था कि उनका केरियर खतम कर दिया जाएगा साथियों देश सवाल इन सवालों का जवाब तो चाहता है और देश ये जानना भी चाहता है कि कौन है वो जिससे विनेश फोगाट की जीत हजम नहीं हो रही थी कौन है वो जिसने हिंदुस्तान की बेटी विनेश फोगाट की पीठ के अंदर छुरा गौप दिया कौन है जो जिसने बेजा ताकत का इस्तेमाल किया और किसका चहरा बचाने की कोशिश हो रही थी और क्या विनेश फोगाट के मैडल से हमारे अपनों को तो दिक्कत नहीं थी क्या इसी वजह से हर टीम का हम प्रोट साहन करते हमारी होकी की टीम बेतरीन खेली हमें बड़ी खुशी हुई के प्रदान मंतरी जी से लेके स्पोर्ट्स मिनिस्टर तक हार के बावजूद हमारे साथी जब होकी के बेतरीन परदर्शन कर वो गए तो उनको उन्होंने एंकरेजिंग ट्वीट किया पर ये बेटी तो एक दिन में साथ साथ तीन तीन बावट जीतती है साथ गंटे में और हिंदुस्तान की सरकार चुप रहती है हाँ डिस्क्वालिफाई होने के बाद शनों के अंदर सांतुवना का ट्वीट आ जाता है देश के प्रधान मंतरी और देश के बड़े बड़े सत्ताधारी लोगों का हमें सांतुवना का ट्वीट नहीं चाहिए विनेश फोगाट से न्याय चाहिए याद करिए और मुलकों में भी जब ऐसा हुआ तो और मुलकों के लोगों ने उनकी सरकारों ने क्या किया उन्हों ने बाकाइदा इस बात को लेकर अपील की ये जो फेत केपन है मैं भी मैं उनका नाम सही नहीं प्रणाउंस कर रहा उनका मेडल रिस्टॉर हो गया हिंदुस्तान की सरकार सांतवना क्यों दे रही है न्याय क्यों नहीं मांग रही रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया एक रहस्य मई चुपी क्यों साधे है वो रेस्लिंग फेडरेशन इंटरनाशनल के दरवाजे क्यों नहीं खट-कटा रही इंडियन ओलम्पिक असोसेशन और पूरी भारत सरकार केवल सांतवना देकर चुप क्यों है वो इंटरनाशनल ओलम्पिक असोसेशन का दर्वाजा क्यों नहीं खटखटा रही देश के स्पोर्ट्स मिनिस्टर यहां क्यों बैठे हैं या गुजरात ना चले गए हों बजाए इसके के वो पैरिस जाएं देश के प्रधान मंत्री खुद इंटर्वीन क्यों नहीं कर रहे जो प्रधान मंत्री युक्रेन का और रूस का युद रुकवा सकते हैं वो विनेश फोगाट को न्याय क्यों नहीं दिलवा सकते ये सवाल हैं ये सवाल हैं जो इस देश के लोग पूछना चाहते हैं उम्मीद है कि देश के खेल मंतरी देश के प्रधान मंतरी विनेश फोगाट के साथ न्याय की शुरुवात इसी शण से करेंगे कोई प्रशन आप पूछना चाहें तो स्वागत है कुछ चीज़े मैंने आपके जहन के लिए छोड़ दी एक बात इस देश का बच्चा बच्चा कह रहा है इस बेटी से अन्याय हुआ शड़ियंत्र हुआ वो अन्याय किसने किया वो शड़ियंत्र किसने किया मुझे मालूम है मैं बहुत जुम्मेवारी से ये गंभीर आरोफ लगा रहा हूँ और मैंने इसलिए आपको रेसलिंग फेडरेशन का रूल दिखाया मैं अगर मेरे स्पोर्ट्स परसन को खेल के लिए ले जाऊंगा तो मुझे मालूम है ना उसका वजन करूंगा ना अगर आप केवल सर के बाल सारे काट दें तो सो ग्राम वजन कम हो जाता है दो गिलास पानी पी ले तो सो ग्राम वजन बढ़ जाता है अगर आप शौच के लिए चले जाएं तो सो ग्राम वजन कम हो जाता है इसलिए शायद बीजे पी में हैं एक साथी पर हैं तो बेबाग बीजे इंदर सिंग बॉक्सर उन्होंने कहा कि उन्होंने तो ऐसा कभी सुना ही नहीं कि ये भी हो सकता है तो लगता है कई बार ये ये शक की सुईसीदी पैदा होगी कि क्या विनिश फोगाट के मैडल से दिक्कत तो नहीं थी सत्ताधारी लोगों को इसलिए इस बात का जबाब देना होगा जो देश इसका जबाब मांगता है कि उनको स्केपिंग कराई गई एक्सराइज कराई गई सोना स्टीम बात दिया गया बाल काटे गए तमाम ऐसी जो भी आवशक्ता थी करने की वो सब किया गया उसके बावजूद भी आपको ऐसा लगता है कि भारे सरकार की तरफ से या औरम्पिक एसोचिन की तरफ से प्रयाप प्रयास नहीं हुए आदरी ये साथी में डॉक्टर तो नहीं हूँ पर मैं आपको एक बात कहे सकता हूँ गाउं के अपने तजर्बे से मैं आपको अभी एक बाटल पानी और चार गिलास पिलाऊं तो आपका वजन सो ग्राम बढ़ जाएगा और आप उसके बाद वाश रूम यूज करके आएं तो आपका वजन पचास से सो ग्राम कम हो जाएगा और मैंने एक सीधा आपको रूल 11 दिखा के कहा न आर्टिकल 11 मैं मेरे खिलाडी को जब लेकर जाओंगा यहां कोई ड्रग्स की शिकायत तो नहीं है न उस बिटिया के खिलाफ तो उसको वे करके तो लेकर जाओंगा यह तो एक बेसिक फंडामेंटल प्रिंस्पल है आप जो खिलाडी नहीं आप भी ये करते और अगर ऐसा है तो फिर भी आपको लग रहा है और खिलाडी को भी ये लग रहा है तो आपको बाउट गिव अप कर सकते हैं आपको सिल्वर मैडल मिल जाएगा बगेर जाए ग्राउन में पर आपको कहीं सिल्वर मैडल भी गवाना था जो वो लड़की जीत गई थी इसल प्रूस्ट कुलुकिश पुर ने सिर्ग पलता था कि इस तरह में है, वाजाए दिए पूरह फोकुष इस पसे ज्यादा था कि किस सब्सक्राइडSt परकार कि इस सब्सक्राइब गारिक्थ इस पूरहु ए जानागत था देश का दुर्भाग्य है कि मोधी सरकार इस बात के लिए अपनी पीट थप थपा रही है कि उन्होंने सत्रा लाख रूपिया विनेश फोगाट पे खरचा था मैं स्पोर्ट्स मिनिस्टर को कहता हूँ इस देश के साधारन से साधारन गरीब से गरीब खिलाडी के लिए की तरफ से जो एक पूरा जीवन जिन्दगी के 20 साल भारत का तिरंगा लहराने के लिए हिम्मत करता है ग्राउंड में प्रेक्टिस करता है हम 17 लाक इकठे करके दे देंगे स्पोर्ट्स मिनिस्टर साब आप विनेश फोगाट का सिल्वर मेडल वापिस दिलवा दीजे हम आपको 170 लाक रूपिया इकठा करके देंगे 17 सो लाक रूपिया इकठा करके देंगे 170 करोड इकठा करके देंगे ना इस देश के लोगों से आप उसको गोल्ड मेडल के कॉम्पिटिशन में बिठवाने की इजाज़त दिलवा दीजे तैंक यू विनेश वोगाट पहले तो गोल्ड मेडल के लिए लड़ रही थी मैं इस देश के लोगों की और से समेथ भारती राश्ट्रे कॉंग्रिस के ये कहूंगा कि अब विनेश वोगाट हमारे लिए इस देश के लिए पूरी की पूरी गोल्ड है उसने अपने चरित्र से अपनी मेहनत से अपने धैरिये से अपने साहस से अपने शोरिये से ये साबित कर दिया कि हिमाले को भारत के तिरंगे के आगे जुकाया जा सकता है कि आसमान के अंदर छेद किया जा सकता है कि पूरे सिस्टम से लड़कर देश की पूरी सरकार से लड़कर भी देश का तिरंगा लहराया जा सकता है हमारे लिए वो कल भी गोल्ड मेडल विनर थी आज भी गोल्ड मेडल विनर है और इस देश के लोगों के दिल का गोल्ड मेडल हमेशा विनेश फोगाट के साथ रहेगा जब वो आएंगी तो उनका स्वागत गोल्ड मेडल विनर से कहीं जादा और जादा अच्छे तरीके से करेंगे और राहुल गांदी जी प्रियांका गांदी जी खड़गे साब उनकी शुबकामनाएं पहले दिन से ही विनेश के संघर्ष के साथ रही याद करिये प्रियांका गांदी जी पहलवानों के उस संघर्ष में शामिल भी हुई थी मैं भी उस संघर्ष में शामिल रहा उनके साथ तो इसलिए उनका संघर्ष, उनकी हिम्मत, उनका शोरिय वो कभी व्यर्थ नहीं जाएगा क्योंकि वो हिंदुस्तान के 140 करोड के लोगों के दिलों में गोल्ड विनर है आदरने मित्र, हिंदुस्तान की सबसे बहादूर और बेहतरीन खिलाडी बेटी के खिलाफ रची साजिश का जवाब हिंदुस्तान के लोग देंगे ये बदले का सवाल नहीं, ये न्याय का है वे भी के लिए बदले का जवादी बेटी ये खिलागा का जवाज का हुआ रची साजिश के लोगी करिएो, लोग में रचै के लोग दोगल वादी दिलाओी के लोग वाल रचैजार बदले